गुड मॉर्निंग, राधे राधे दोस्तों। तो आज का ब्लॉग स्टार्ट हो गया है। मॉर्निंग की मेरी पूजा चल रही है और मैंने सोचा आप ब्लॉग में स्टार्ट कर ही लेती हूँ। धीरे धीरे करके रूटीन में मुझे आना है। तो काफ़ी दिनों से कोई ब्लॉग मैं बनाई नहीं थी। इसका बहुत बड़ा एक कारण था कि हमारे घर में एक गमी हो गई थी। मेरे देवर पिछले महीने नहीं रहे, जिस कारण से ना हम लोग काफ़ी अस्त व्यस्त हो गए थे। हमें समझ नहीं आ रहा था क्या करें, कैसे करें। तो वो दूसरे शहर में रहते थे तो हमें वहाँ जाना पड़ा और फिर करीब हमारा एक महीना वहीं पे गुज़र गया।
पूजा हो गई है मेरी और अच्छी धूप आ गई है। पूजा बहुत जल्दी नहीं कर रही हूँ, थोड़ा टाइम लेके पूजा कर रही हूँ क्योंकि सवेरे उठ ही नहीं पा रही हूँ बहुत ज़्यादा, मतलब कि काम के कारण ना जल्दी नहीं उठ रही हूँ। नींद तो खुल जाती है मगर मैं खुद ही अपना टाइम से उठ रही हूँ, ज़्यादा जल्दी नहीं उठ रही हूँ। पूजा हो गई है, देखते हैं क्या नाश्ता बनाती हूँ।
यहाँ पर अभी सो रहे हैं सृजन अचल दोनों ही, तो सृजन की वैसे ही तबीयत ठीक नहीं है। तो चलिए चल के बना लेते हैं जल्दी से नाश्ता।
तो घर में लग रहा है एकदम अंधेरा क्योंकि बाहर का दरवाज़ा है बंद। यहाँ की लाइट ऑन कर दूँ। और अचल भी बीमार पड़ा है, सृजन अचल नहीं, सृजन बस बीमार पड़ा है, अचल बीमारी से उठ गया है, ठीक हो गया है, मगर सृजन अभी अच्छा खासा बीमार हो गया कल से और उसको कॉलेज जाना है लेकिन कैंसिल करे क्योंकि काफ़ी उसको फीवर आ रहा है, गले में भी दर्द हो रहा है। तो आजकल गले की समस्या बहुत ज़्यादा चल रही है इस टाइम पे सभी को, मतलब जाके थोड़ा मेरा ठीक हुआ है तो अब उसको प्रॉब्लम होने लगी है। तो हमने सोचा एक दो दिन उसको दवाइयाँ करवा देते हैं और उसके बाद फिर वो निकल जाएगा भोपाल के लिए। उसके एग्ज़ाम भी स्टार्ट होने वाले हैं तो ठीक रहेगा तभी तो पढ़ाई कर पाएगा। चलो जल्दी से बनाती हूँ चाय, दोनों से पूछ ली हूँ, उठ जाओ जल्दी से, मैं चाय बना रही हूँ, उसके बाद फिर कुछ नाश्ता बनाऊंगी।
तो नाश्ता वगैरह बनाने के बाद ना मैंने सोचा क्या बनाऊँ, तो मुझे खिचड़ी ध्यान आई कि आज मैं खिचड़ी बनाती हूँ। बहुत दिनों से मैंने खिचड़ी नहीं बनाई थी, तो उसके लिए मैंने ना यहाँ घी डाला हुआ है और घी से मैं खिचड़ी बघारती हूँ। बहुत ही अच्छा टेस्ट लगता है, बहुत अच्छी सुगंध आती है। और साथ ही मैंने ना खड़े मसाले डाल दिए हैं, थोड़े सा जो खड़े मसाले थे वो डाले हैं। और थोड़ी सी ना प्याज बच गई थी, वैसे प्याज ज़्यादा डालती नहीं हूँ, लेकिन मैंने आज पोहा बनाई थी सवेरे तो प्याज बची हुई थी थोड़ी सी, तो मैंने वही प्याज इसमें डाल दी है। साथ ही हरी मिर्च और मटर डाली हूँ, आलू भी डाली हूँ। तो थोड़ा सा खिचड़ी का फ्लेवर, मतलब एकदम सादी खिचड़ी ना बना के थोड़ी मसाले वाली खिचड़ी बना रही हूँ, तो बच्चों को खाने में भी अच्छी लगेगी और थोड़ा टेस्ट भी हमारा चेंज हो जाता है मुँह का। तो यहाँ पर मैंने आलू मटर सब डाल दिए थे और फिर ये ना मसाला पिसा हुआ रखा था, लहसुन अदरक और हरी धनिया का मैंने ये मसाला बनाई हूँ, यही मसाला इसमें डाल दी हूँ।
तो खाना तो वैसे इस टाइम पे अच्छा नहीं लग रहा है मतलब कुछ टेस्ट ही नहीं दे रहा है मुँह में। तो मैंने सोचा थोड़ा सा टेस्ट हमारा चेंज हो जाएगा और कभी कभी ऐसे कुछ चेंज करके बनाओ तो अच्छा लगता है। बहुत दिनों बाद आज मैं ये बना रही हूँ। अब मसाले वगैरह भुनने के बाद मैंने ना इसमें टमाटर डाल दिए हैं और अच्छे से सब भून के और मैंने साथ ही दाल और तुअर की दाल और साथ ही मूंग की दाल और चावल तीनों को ना धो के रख दी थी। जब नाश्ता बना रही थी तभी का मैंने धो के रखी हुई हूँ और ये मैं दोपहर में बना रही थी तो इसमें मैंने फिर हल्दी साथ ही लाल मिर्च, थोड़ा सा धनिया पाउडर ये सब कुछ भी डाल दी हूँ। और मुझे ना एकदम सादी वाली खिचड़ी उतनी पसंद नहीं आती, थोड़े मसाले वाली बनाओ तो अच्छी लगती है। और उसके बाद मैंने सब भुनने के बाद यहाँ पे चावल भी डाल दिए हैं। तो बस ये मेरी खिचड़ी बन जाए, उसके बाद ना फिर मैं आ, मुझे आज लड्डू भी बनाने हैं, सोच रही हूँ लड्डू बना लूँ तो सृजन जब जाएगा तो उसको देने के लिए थोड़ा बहुत नाश्ता मुझे बनाना है। तो अभी तो मैं लड्डू की तैयारी करने की सोच रही हूँ, पुलाव बनाने के बाद मैं बना लूँगी। तिली वगैरह मुझे भून के रखना है, तो तिली तो मेरी आ गई थी पहले ही और तिली मैंने बुला के रखी थी, लेकिन अचानक से फिर देवर जी का सुने तो हम लोग वहाँ चले गए। तो यहाँ पे मैंने तिली भी भूनना स्टार्ट कर दिया है और थोड़ी देर बाद मतलब थोड़ा शाम वाम के टाइम पे मैं बनाऊँगी लड्डू वगैरह और देखती हूँ क्या क्या बना सकती हूँ आज, नहीं तो फिर कुछ चीज़ें मैं कल बना लूँगी। तो यहाँ पे मेरी तिली भुन रही है और उसके बाद फिर करूँगी मैं और तैयारियाँ। तो प्लीज़ मेरे ब्लॉग में बने रहिए, थोड़ा सा सपोर्ट करिए। मैं बीच बीच में ना थोड़ा गैप, कुछ ना कुछ कारण से ऐसा होता है कि मेरे गैप हो जाते हैं। जैसे कि मैं एक्सरसाइज के वीडियोस डाल रही थी और फिर बीच में मैंने बंद कर दिए, डाल नहीं पाई, तो बहुत सारे उसके रीज़न हैं, लेकिन अब फिर से मुझे स्टार्ट करना है और नए साल के साथ थोड़ी नई चीज़ें मुझे फिर से स्टार्ट करनी है। तो पूरे कंटिन्यू रहने का मैं सोच रही हूँ कि मेरा 2024 ऐसे ही ना चला जाए और मैं कुछ ना कुछ ज़रूर इसमें करूँ। तो प्लीज़ थोड़ा सा सपोर्ट करिए, साथ दीजिए। तो मैं ना लड्डू बिल्कुल कंटिन्यू नहीं कर पाई थी, तिली वगैरह सेक कर और मुझे अचानक फ़ोन आ गया किसी का कि कोई बैठने आ रहे हैं, मतलब अभी गमी हुई है हमारे यहाँ तो बैठना उठना चालू है, तो इसलिए मैं जल्दी से जाके फिर मैंने कपड़े वगैरह अपने चेंज करे और जब वो चली गई तो आके करीब ना ये शाम का समय है, चार पाँच बज रहे हैं और जाती हुई धूप है पश्चिम की तरफ, तो काफ़ी उजाला आ रहा है मेरे किचन में। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाली हूँ और उसके साथ ही मैंने गुड़ डाल दी हूँ। तो गुड़ करीब ना एक पाव के करीब गुड़ था और जो मैंने तिली को भू, भूनी थी उसको भी ना मैंने थोड़ा सा दरदरा कर ली हूँ, दरदरा पीस ली थी। और ये थोड़ी सी ना मैं इसमें सौंठ डाल रही हूँ। तो थोड़ा तिली में मैंने अभी अपनी एक फ्रेंड के यहाँ खाई थी लड्डू, काफ़ी अच्छे लगे थे मुझे। तिली में सौंठ का टेस्ट बहुत अच्छा आ रहा था, तो मैंने सोची थोड़ा सा मैं भी डाल के देखती हूँ। तो मैंने सौंठ ना बिल्कुल थोड़ी सी ही डाली है, ज़्यादा नहीं डाली हूँ। अभी आज बना के देख रही हूँ कि कैसे बन रहे हैं, अच्छे लगेंगे तो फिर मैं अगली बार फिर थोड़ा ज़्यादा सौंठ डाल के और फिर से बनाऊँगी लड्डू। तो अभी तो थोड़े से ही बना रही हूँ, इतने तो एक दो दिन में ख़त्म ही हो जाएँगे और मुझे अभी सृजन के लिए भेजना है तो मैं इसलिए अभी बना रही हूँ ये। बाकी मुझे तिल की पापड़ी भी बनाना है और और भी नाश्ता भी बनाना है तो जल्दी से पहले इतने लड्डू बनाती हूँ। तो सब तिली और गुड़ को मैं अच्छे से मैं मिलाऊँगी और उसके बाद जल्दी गरम गरम ही इनके लड्डू बनाते जाऊँगी, नहीं तो वो ठंडा होगा तो लड्डू बनते नहीं हैं। तो और देखती हूँ कि और अभी क्या नाश्ता बना सकती हूँ। मैं सोच रही हूँ थोड़ी पापड़ी वगैरह भी बना दूँ मैदे की तो फिर अगला काम वो शुरू करती हूँ। तो तिल और गुड़ बहुत ज़्यादा गर्म है तो बनाने में बहुत प्रॉब्लम हो रही है, मगर ना मैं पानी लगा लगा के हाथों में और बना रही हूँ। तो इसके बाद मैं सोच रही हूँ कि इस वीडियो को मैं यहीं पर एंड करूँगी और जो अगली रेसिपीज़ वगैरह होंगी उसका फिर से दोबारा से मैं नया वीडियो स्टार्ट कर लूँगी, क्योंकि वीडियो लंबा नहीं होना चाहिए और मुझे कंटिन्यू अब वीडियोस डालने हैं तो उसमें भी देरी ना हो, इसलिए सोच रही हूँ कि अब इस वीडियो को मैं एडिट करके और आप लोगों तक पहुँचाती हूँ और उसके बाद फिर अगला वीडियो बनाना स्टार्ट करूँगी या ब्लॉग बनाऊँगी, जो भी कुछ बनाऊँगी तो जल्दी जल्दी कंटिन्यू में मैं फिर से दोबारा से स्टार्ट करती हूँ। तो चलिए लेते हैं विदा और जल्दी से इसके बाद दूसरा वीडियो अपना स्टार्ट करती हूँ।